जय हिंद साथियों, आज हम चलिए देखते हैं आपका कि उनहत्तरवें BPSC में आपका biharspecial का क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया था। 69th BPSC में आपका biharspecial के प्रश्न जो है वो किस Book से पूछा था, यह हम देखेंगे आज, और आपको पूरे proof के साथ दिखाएंगे कि कौन सा प्रश्न किस Book से आया है और ये सभी प्रश्न जो है आपका एक ही Book से आया है, ये भी आपको हम दिखाएंगे। तो चलिए हम आज इसका क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन देखिए आपका ये है कि बिहार का वह रसोइया जिसने 1917 में महात्मा गांधी की हत्या के प्रयास को विफल कर उसके भोजन में मिले जहर से उनकी जान बचाई थी, तो ये आपका बचाई थी बतख मियाँ, ऑप्शन नंबर बी होगा। अब चलिए इसका देखते हैं proof कि कहाँ इस आपका Book में दिया गया है। यहाँ से देखिए आपका सांप्रदायिकता की नज़ाकत को देखते हुए हुए साजिश को अंजाम देने के लिए मोतीहारी नील कोठी के अंग्रेज मैनेजर डब्ल्यू एस इरविन, इसका भी नाम ध्यान रखिएगा कि किसने जहर मिलाने को कहा था, तो मोतिहारी नील कोठी के अंग्रेज मैनेजर थे डब्ल्यू एस इरविन। इसने अपने रसोइये बतख मियाँ नामक एक मुस्लिम को चुना। प्लान के अनुसार वार्ता हेतु इरविन के घर रात्रि भोज पर आए गांधी जी को दूध के गिलास में जहर मिलाकर पिलाना था, लेकिन अपनी जान जोखिम में डालकर देशभक्त बतख मियाँ ने गांधी जी और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कानों में बोल दिया, यानी ये बता दिया गांधी जी आकर कि इसमें जहर मिला हुआ है, ठीक है। तो ये इस, इस तरह से बतख मियाँ ने गांधी जी का जान बचाया था, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न तो आपका आ चुका है, लेकिन अब जो आपका आगे प्रश्न बनेगा मुझे जो लगता है ये बनेगा कि गांधी जी के, आ, दूध में जहर मिलाने के लिए किसने कहा था, तो डब्ल्यू एस इरविन ने कहा था। इसका नाम आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपका आ सकता है। और दूसरा प्रश्न आपका यहाँ से ये बन सकता है कि इस घटनाओं का, इस घटना को आंखें देखे यानी कौन देखा था, ऐसे बन सकता है कि इस घटना को कौन देखा था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके गवाह है, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने देखा था, ठीक है। तो यहाँ से भी प्रश्न आपका आ सकते हैं, ठीक है। तो दो पॉइंट आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण है, इसे आप ध्यान रखिएगा। चलिए आप आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका है, अगला क्वेश्चन आपका है कि गंडक नदी का दूसरा नाम क्या है, तो ये है आपका नारायणी नदी, सदानीरा। गंडक को हम क्या कहते हैं, नारायणी कहते हैं, सदानीरा नदी कहते हैं। तो ये सभी इसका उपनाम है, ठीक है। अब चलिए इसका भी देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए आपका यहाँ पर गंडक नदी के बारे में आपको दिया गया है। देखिए यह सप्त गंडकी, काली गंडकी, नारायणी, शालिग्रामी, सदानीरा आदि के नाम से भी जानी जाती है। यानी ये प्रश्न आपका ये भी 69th BPSC में पूछा गया था, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका है कि त्रिवेणी नहर का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? ये क्या आपका गंडक नदी पर, त्रिवेणी नहर का निर्माण गंडक नदी पर किया गया है। अब चलिए इसका भी proof देख लेते हैं कहाँ आपको है। यहाँ पर ये गंडक परियोजनाओं में बिहार के भैंसा लोटन नामक स्थान पर गंडक नदी के ऊपर लंबे बैराज का निर्माण किया गया है। इसी बैराज के दोनों तरफ पश्चिमी और पूर्वी नहर निकाली गई है। फिर यहाँ देखिए, इस परियोजनाओं के अंतर्गत दो नहरें का निर्माण किया गया है। पहला पूर्वी त्रिवेणी नहर, दूसरा पश्चिमी त्रिवेणी नहर। तो यहाँ सबको पता चल गया होगा कि गंडक नदी पर ही त्रिवेणी नहर बनाया गया है। और एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये आपसे पूछा जा सकता है कि त्रिवेणी नहर गंडक नदी में से कहाँ निकलती है, ठीक है। तो ये भैंसा लोटन नामक स्थान से निकलती है, इसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ से प्रश्न आपका और भी बन सकते हैं। अब चलिए हम आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये जो आपका प्रश्न दिखा रहे हैं ये सभी प्रश्न आपका उनहत्तरवीं BPSC में पूछा गया है, ठीक है। ये सभी प्रश्न आपका उनहत्तरवीं BPSC में ही पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में सोना पाया जाता है? तो ये आपका जमुई जिले में पाए जाते हैं। और ये क्वेश्चन आपका BPSC ने रिपीट किया है, इससे पहले भी BPSC ने क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। अब चलिए इसका भी आपको प्रूफ दिखा देते हैं। यहाँ देखिए, सोना, सोना जमुई जिले के सोनो प्रखंड के करमटिया, रानी पहाड़ी, बदमरिया, मरही पहाड़ी, इस सभी पर राज, राजगीर के कबूतरा और नाकिया पहाड़ी में सोने के खनिज उपलब्ध है। यानी यह जमुई जिला में आपका सोने पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न यहाँ से आया है। हालांकि आपका जितने भी आपका बिहार का प्रमुख खनिज है ये आपको हम एक क्लास में करवा चुके हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से आपको हम करवाए हैं बिहार के प्रमुख खनिज। पहले हम लोग सब्जेक्टिव रूप में देखे थे, अब बाद में उसे हम अब ऑब्जेक्टिव रूप में भी सॉल्व किए हैं एक ही क्लास में। तो इन क्लास को जाकर जरूर देखिएगा। इसके लिंक जो होगा इस वीडियो के हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप देख लीजिएगा। बहुत ही अच्छा क्लास करवाए हैं, एक ही क्लास में आपका सारा याद हो जाएगा, ठीक है। और आपका यहाँ से प्रश्न भी नीचे में दिया गया है, प्रश्न भी आपको वहाँ पर सोल्व कर लीजिएगा, आपका पूरा रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्लास को आप जरूर देखिएगा। बिहार का प्रमुख खनिज हमने बहुत अच्छे से करवाए हैं, बिहार के प्रमुख नदियाँ ये सभी करवाए हैं, बिहार की जलवायु सभी हम पहले करवा रखे हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाकर आप सारे देख सकते हैं। फिर आपका देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, आपका अगला क्वेश्चन आपका है कि मैथिली भाषा का विकास निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान शुरू हुआ है? तो ये हुआ आपका कर्नाट राजवंश के समय, आपका ऑप्शन सी होगा। ये भी आपका उनहत्तरवीं BPSC में क्वेश्चन पूछा है। अब चलिए देख लेते हैं इसका proof कहाँ है आपका। यहाँ देखिए, यहाँ साफ साफ लिखा है मिथिला के कर्नाट वंश, यानी मिथिला के विकास किसके समय हुआ है? कर्नाट वंश के ही समय हुआ है। अब यहाँ देख लीजिए क्या लिखा है कि पाल शासक के, पाल वंश के शासक रामपाल के शासनकाल में न्यायदेव ने दस सौ संतानवे में मिथिला में कर्नाट वंश की स्थापना की।
ठीक है, कर्नाट वंश का स्थापना किसने किया है? न्यायदेव ने। ये भी प्रश्न आपका BPSC में आ चुका है, ठीक है, BPSC में आ चुका है। और इसकी राजधानी कहाँ थी? सिमरौनगढ़ थी, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। अब चलिए आगे देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन आपका देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन आपका है कि प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान कौन सा शहर प्राचीन मगध साम्राज्य की राजधानी के रूप में कार्यरत था? तो ये था आपका राजगृह, या इसी को बोलते हैं गिरिब्रज। गिरिब्रज, राजगृह को हो या गिरिब्रज की है। तो ये प्रश्न आपका BPSC पहले भी पूछा है और इस बार भी आपका रिपीट किया है, ठीक है। तो अब इसलिए इसका भी पूर्व देख लेते हैं। यहाँ देखिए, बिंबिसार ने मगध साम्राज्य की राजधानी गिरिब्रज, राजगृह या राजगीर को बनाया। यही आपका सबसे प्राचीन है, यानी मगध का सबसे प्राचीन राजधानी यही था आपका गिरिब्रज और यानी राजगृह, ठीक है। तो ये प्रश्न पहले भी आया है BPSC में, ठीक है, तो ये रिपीट किया है, इसीलिए कहते हैं आपको क्वेश्चन बैंक बनाइए। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय कला में स्तूप, चैत्य, विहार का निर्माण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन सी होगा। अब चलिए इसका भी प्रूफ दिखाते हैं। यहाँ देखिए स्तूप के बारे में दिया गया है। स्तूप क्या है? तो किसी वस्तु का ढेर। स्तूप का अर्थ ही होता है किसी वस्तु का ढेर। स्तूप का विकास संभवतः मिट्टी के ऐसे चबूतरे से हुआ है जिसका निर्माण मृतकों की चिता के ऊपर अथवा मृतकों के चुनी हुई अस्थियों को रखने के लिए किया जाता था। देखिए ये बौद्ध से संबंधित है, आपको ऐसे भी यहाँ से पता चलता होगा। फिर आपका यहाँ चैत्य है। चैत्य किसे कहते हैं? तो चैत्य का शाब्दिक अर्थ होता है चिता संबंधी। एक चैत्य एक बौद्ध मंदिर है जिसमें एक स्तूप समाहित होता है, ठीक है, और पूजार्थक स्तूप को चैत्य कहा जाता है। फिर आपका विहार, तो जहाँ पर बौद्ध भिक्षुओं के रहने का आवास होते थे उसी को विहार कहा गया और इसी के नाम पर बिहार राज्य का नाम भी बिहार पड़ा है। ये प्रश्न BPSC ने पूछा है, ठीक है, तो ये आपको प्रूफ मिल गया। फिर आपका देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका है कि एक सेकेंड, अगला क्वेश्चन आपका है कि चंपारण आंदोलन के जन आंदोलन की प्रतिक्रिया में ब्रिटिश सरकार ने इस मुद्दे के समाधान के लिए कौन सा कदम उठाया? यानी जो आपका चंपारण सत्याग्रह हुआ था 1917 में गांधी जी के नेतृत्व में, तो उसके बाद अंग्रेज ने क्या कदम उठाया, क्या किया, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, चंपारण कृषि समिति की स्थापना की। कब किया? 1918 में किया था। चलिए इसका भी हम प्रूफ देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ देख लीजिए, यहाँ पर देखिए गांधी जी के अहिंसापूर्ण सत्याग्रह के अपार जन समर्थन के मिलने के कारण ब्रिटिश सरकार को चंपारण कृषक अधिनियम 1918 पारित करना पड़ा। अब ये सभी जो प्रूफ आपका है ये एक ही बुक से है और इस बुक का नाम आपको हम लास्ट में बताएंगे, ठीक है। पहले प्रूफ देख लीजिए कि क्वेश्चन कैसे मिलता है।
फिर देखिए अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार था और ये आपका बिहार के ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, ठीक है। और मैंने बिहार का ज्योग्राफी बहुत अच्छे से आपको करवा रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए क्या है कि बिहार के भौगोलिक संरचना चट्टानी प्रणाली से बनी है, चट्टानी प्रणाली को उनके विवरण को मिलान कीजिए, इसको मिलान करना है, ठीक है। अब देखिए एम जो आपका है धारवाड़ चट्टान प्रणाली, तो धारवाड़ क्या है, इसका जगह ए का थ्री हो जाएगा कि सबसे पुराने आर्कियन रॉक सिस्टम का हिस्सा है। फिर आपका विंध्यन, तो विंध्यन में क्या मिलते हैं, तो बलुआ पत्थर मिलते हैं, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, डोलामाइट, ये सब आपका विंध्यन चट्टान प्रणाली में मिलते हैं। तो आपका बी का फोर हो जाएगा, ए का थ्री, बी का फोर। फिर आपका क्वाटनरी चट्टान प्रणाली, क्वाटनरी चट्टान प्रणाली, तो आपका सी का हो जाएगा वन, हिमालय और प्रायद्वीपीय नदियों द्वारा मिट्टी आदि का जमाव से निर्मित, ठीक है। फिर आपका तृतीय चट्टान प्रणाली, ये आपका जगह पश्चिमी चंपारण जिले में पाई जा सक पाई जाती है, ठीक है। अब देखिए इसका मिलान क्या है, three four three four one two, three four one two इसका आंसर हो जाएगा। अब इसका आंसर क्या होगा, थ्री फोर वन टू, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखिए ये प्रश्न का भी प्रूफ आपको दिखाते हैं हम। यहाँ देखिए इस प्रश्न का प्रूफ आपका यहाँ पर है। यहाँ देखिए धारवाड़ चट्टान, ये दक्षिण पूर्व बिहार जैसे मुंगेर, जमुई, नवादा के अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं, ठीक है, नवादा में अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं। फिर आपका विंध्यन, ये दक्षिण पश्चिम बिहार कैमूर और सोन नदी घाटी यानी रोहतास में पाए जाते हैं। फिर आपका टर्सरी, ये पश्चिमी चंपारण सोमेश्वर पहाड़ी में पाए जाते हैं। फिर आपका क्वाटनरी, ये बिहार का मैदानी भाग है, ठीक है। तो ये आपका प्रूफ यहीं मिल गया, ठीक है। ये सभी आपका एक ही बुक से मिला है, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका है कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार के नेताओं का महत्वपूर्ण योगदान रहा था। बिहार के कौन से नेता बिहार केसरी के नाम से जाने जाते थे और इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय भाग लिया था। अब देखिए यहीं से आपका क्वेश्चन बन गया होगा बिहार केसरी। आप यदि जानते होंगे तो बिहार केसरी कहते हैं श्री कृष्ण सिंह को, जो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह। तो ऐसे भी आप याद रख सकते हैं, बिहार केसरी के नाम से श्री कृष्ण सिंह जाने जाते हैं और ये बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री भी है। अब चलिए इसका भी प्रूफ दिखाते हैं आपको। यहाँ देख लीजिए, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री और बिहार केसरी के नाम से प्रसिद्ध डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह का जन्म मुंगेर जिले के मौर नामक स्थान पर हुआ था। ध्यान में रखिएगा नाम, इसका कहाँ जन्म हुआ था, मुंगेर जिला में जन्म हुआ था। और ये व्यक्तिगत सत्याग्रह के बिहार में प्रथम सत्याग्रही भी थे। ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न आपके आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो बिहार में कहा जाए व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रथम सत्याग्रही कौन थे, तो ये थे आपका यानी श्री कृष्ण सिंह, ठीक है। दूसरा कहा जाए तो अनुग्रह नारायण सिंह है, ठीक है। दूसरा व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन है बिहार में? तो अनुग्रह नारायण सिंह है, इसे भी ध्यान रखिएगा, अनुग्रह नारायण सिंह। आगे चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका है। अगला क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय उद्यान या वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है? तो आपको पता होगा वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान ये आपका पश्चिमी चंपारण में है। फिर उसके बाद भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य ये आपका है मुंगेर जिला में, ठीक है। भीम बांध का है मुंगेर में है। तो आपका केवल वन एंड फोर्थ होगा। अब देख लीजिए किस ऑप्शन में वन एंड फोर्थ है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए में है, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपका 69वीं BPSC में पूछा गया है। अब इसका proof चलिए दिखाते हैं। यहाँ देखिए, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी चंपारण जिले के भारत नेपाल सीमा पर स्थित है। इसके राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत सम्मिलित किया गया था, ठीक है। अब फिर आगे देख लीजिए, भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य, यह वन्यजीव अभ्यारण्य मुंगेर जिले में स्थित है। तो ये प्रश्न आपका आया हुआ है, ठीक है। अब चलिए आगे देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? अगला क्वेश्चन आपका है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष पटना में अपना कारखाना स्थापित किया? तो ये क्या था आपका 1632 में। 1632 ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने का पटना में कारखाना स्थापित किया था। ये भी प्रश्न आपका उनहत्तरवें BPSC का ही है, ठीक है। अब चलिए इसका proof दिखाते हैं। यहाँ देखिए, डच फैक्ट्री 1632 ईस्वी में पटना में स्थापित किया था, जबकि ब्रिटिश सोलह सौ इक्यावन सॉरी सॉरी सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में स्थापित किया है, जबकि डेन फैक्ट्री ये 1774 में स्थापित किया है। ये भी प्रश्न BPSC ने पूछा है और ये भी प्रश्न ने पूछा है, लेकिन ये प्रश्न आपका अभी तक नहीं आया है BPSC में कि ब्रिटिश ने अपना फैक्ट्री पटना में कब कब स्थापित किया था, तो सोलह सौ इक्यावन में स्थापित किया था। इसे आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपके आ सकते हैं, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन आपका है कि कब बिहार पहली बार ब्रिटिश शासित भारत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था। ये हुआ था आपका 1912 में, यानी 22 मार्च 1912 को अलग हुआ था, आपको पता होगा, इसीलिए 22 मार्च को हम बिहार दिवस मनाते हैं। अब चलिए देखिए इसका भी आपको proof दिखा देते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ क्या है, 22 मार्च 1912 को, यहाँ थोड़ा आपको इतना साफ नहीं दिख रहा होगा, ठीक है, से बंगाल से अलग होकर बिहार प्रांत का गठन हुआ और 1 अप्रैल 1936 को बिहार से उड़ीसा अलग हुआ, ठीक है। बिहार से उड़ीसा कब अलग हुआ? 1 अप्रैल 1936 को, जबकि 22 मार्च 1912 को बंगाल से बिहार अलग हुआ था, ठीक है। और ध्यान रखिएगा 15 नवंबर 2000 ईस्वी को आपका बिहार से झारखंड अलग हुआ था, इसे भी आप ध्यान रखिएगा।
तो ये सारा proof आपका था, ये सभी प्रश्न आपका ध्यान रखिएगा उनहत्तरवीं BPSC में पूछा गया है biharspecial से, ठीक है। और ये सभी प्रश्न का हम proof आपको दिखाए हैं और ये सभी प्रश्न आपका एक ही बुक से आया है। इस बुक का नाम है आपका ध्यान रखिएगा केबीसी नैनो। biharspecial एक बुक आता है केबीसी नैनो, ठीक है। तो केबीसी नैनो का बुक है, उसमें आपका एक ही बुक में ये सभी प्रश्न आपका मिला है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि किसी भी बुक biharspecial का आपको कोई भी बुक ले लीजिए, इसमें आपका एरर मिलता ही मिलता है। इस बुक में भी आपका एरर है, ठीक है। biharspecial कोई भी बुक लीजिएगा उसमें आपका एरर मिलेगा ही मिलेगा, कहीं भी आपका हंड्रेड परसेंट डाटा सही नहीं रहता है। तो आप किसी एक बुक को लेकर बैठेंगे तो आपको हो सकता है कि वहाँ से आपका कुछ मिस्टेक हो जाए, ठीक है। लेकिन इसमें आपका मैक्सिमम चीज़ केबीसी नैनो में आपका अच्छा है, ठीक है। खाली आप डाटा वाले चीज़ नहीं देखिएगा, बाकी चीज़ आपका सही है। और यदि आपको biharspecial के लिए आपको पढ़ना ही है अच्छे से, तो मैं आपको क्लास करवा रखा हूँ, सारा टॉपिक वाइज क्लास करवा रखा हूँ और पूरे आपका इसमें डाटा में कोई एरर नहीं होगा, चाहे आपका बिहार इकोनॉमिक सर्वे हो, चाहे आपका बिहार बजट हो, चाहे आपका बिहार की प्रमुख नदियाँ हो, चाहे बिहार का आपका प्रमुख खनिज हो, बिहार का जलवायु हो, सारा क्लास आपको करवा चुके हैं। या आपका बिहार का आधुनिक सॉरी इतिहास हो, तो ये सभी आपको कवर करवा रखे हैं। आप जाकर चैनल पर देखिए, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाइए, biharspecial का प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारा वीडियो मिल जाएगा। वहाँ से आप क्लास देखिए, आपका हंड्रेड परसेंट आपका एक भी biharspecial क्वेश्चन बाहर नहीं रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप तैयारी कीजिए जिससे आपका 70th BPSC में भी आपका इसी तरह से प्रश्न एक ही बुक से मिल जाए या एक ही क्लास से मिल जाए या एक ही चैनल से मिल जाए, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ से biharspecial एक भी गलती नहीं होगा। ऐसे आपको और भी हम रिवाइज करवाएंगे एग्जाम तक, ठीक है। डेली क्लास आपको करवाएंगे, एग्जाम तक आपको रिवाइज करवाते रहेंगे। biharspecial हो, चाहे बिहार करेंट हो, चाहे आपका नेशनल इंटरनेशनल करेंट अफेयर हो, ठीक है। तो चैनल से जुड़ जाइए, यदि आपको अच्छा लगा हो तभी जुड़िएगा, कोई बात नहीं ऐसे। यदि आपको अच्छा नहीं लगता तो नहीं जुड़िए। हम्म, आपको लगता है कि बेनिफिट है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। या आपको बेनिफिट लगता है तो, नहीं लगता तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, धन्यवाद।